जी आप सामने देख सकते हो ये जो सफेद कपड़ा दिख रहा है ना ये ये तालिबान का है मैं उसका एक फोटो भी आपको बेचता हूँ ये ये लोग यहां पर सामने ही बेटे हैं आपका क्यामरा ओफ हो गया है दाउद एक बर प्लीज हाँ एक बर फिर से दिखाएगा व हमारे व्योस को वो तस्वीर और समझाईगा कि कौन है क्या है कहां कि है जी ये ये जो ये जो सामने का जो जो वाइट कपड़ा दिख रहा है आप लोगों को ये गेट के ऊपर मैं आपको फोटो भी बेजूंगा ये जो है ये तालिबान का है इन लोगों ने यहां पर कब बोलते हैं तो हम बहुत डरे हुए हैं तो इसलिए हम लोग कई भी बाहर नहीं जा रहे हैं इसलिए तो लेकिन दाओद आफगानिस्तान की जो सेना थी वो तीन लाग तालिबान डेड़ लाग बावजुद इसके बिना लड़े कैसे कैसे सरिंडर कर दिया क्या लोगों के म और बात बताईएगा जो तस्वीर आप दिखा रहे थे क्या हर जगह इसी तरह तालिबानी अपना जंडा लगा कर बैठे हुए हैं जी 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 तब यहां पर जितने भी रियासत है जो के मेडिकल्स है वगेरा जो भी है वहां पर यह लोग आपने बंदे को इंटिडू जो नॉर्मली लोग है वो तो आते जाते हैं उसका कोई उस लोगों को कोई मसला भी नहीं है ना लेकिन स्टिल हमें डर लगता है कि कहीं ना हम किसी ऐसे आदमी से मिल जाए जबके अभी आपको मैं बताओ हम सोशल एक्टिविस्ट हैं यहां पर ऐसे लोग है जो स्मार्ट अफगानिस्तान के जिसके अंदर पूरी तरह से तालिबानी घोसाए हैं अपना जंडा पैराने के लिए तो तस्वीर सीधी आपको इस वक्त अफगानिस्तान से दिखा रहे हैं आप मैं जानना चाहूंगी किस सरकारी दफ्तर की यह तस्वीर है अगर इंपूट्स भी मिल दफ्तर में तालिबानी घोसाए हैं अपने वेपन के साथ अंदर आये हैं हर चीज़ पर कब्जा कर लिया है सरकारी दफ्तर है यह ताइंस नाव भारत पर एक्स्क्यूसिव तस्वीर सीधे अफगानिस्तान से आपको दिखा रहे हैं जहां जितने भी सरकारी दफ्तर हैं चाहे न्यूस चानल की बात किजाए तो न्यूस चानल में तालिबानी घोस चुके हैं यह सरकारी दफ्तर में घोस चुके हैं दीरे धीरे कोट राश्ट्पती भवन की कल तस्वीर हमने आपको दिखाई थी वहां पर भी जा चुके हैं तो यह लगातार जो काम है वो जारी कर दो, सक्षब कर दोग दो चाराभ दो दोओी जो, समय कर दो दो, तो कर दो है